ये जिकसर SF250 का metallic matte black color है जो सिर्फ SF250 में ही आता है SF150 में आपको glossy color देखने को मिलता है तो आज इस वीडियो में मैं आपको इसके price, features और mileage के बारे में बताने वाला हूँ तो सबसे पहले मैं start करता हूँ इसके front से तो इसके visor के उपर आपको मिल जाता है transparent wind seal का glass जो की adjustable है और इसका visor आपको मिलता है matte black color के साथ में और इसकी headlight की बात करें तो यहाँ पर आपको fully LED setup देखने को मिल जाता है जैसा कि मैं इसकी headlight को on कर देता हूँ तो यहाँ से आप इसकी light को देख सकते हो जो की काफी ज़्यादा style और काफी ज़्यादा premium looking दे रही है इस bike को और इसके side में देखोगे तो यहाँ पर आपको indicator मिल जाते हैं जो की halogen type के दिये गए हैं और इसके नीचे की side में इसके front वाले mudguard के उपर सुझकी का logo दिया गया है और यहाँ से आप इसके front वाले tire की grip को देख सकते हैं इसके braking system की बात करें तो इस bike में आपको dual channel ABS braking system मिल जाता है इसके front में भी ABS braking system दिया है और इसके front के tire के size की बात करें तो 110-70 का tire size मिल जाता है और यहाँ पर आपको radial tire मिल जाते हैं और 17-inch के black color के diamond cut type के yellow wheel यहाँ पर दिये गए हैं और इसके front में आपको telescopic suspension मिल जाते हैं और इसके engine cowl के उपर देखोगे तो जहाँ पर आपको सुझगी का logo मिल जाता है और इसके उपर की side में देखें तो जहाँ पर आपको 250 का और SOCH का logo मिल जाता है golden color और white color के combination में और यहाँ पर आपको jixer SF का sticker देखने को मिल जाता है और इसके जो fuel tank की capacity है वो 12 liter की दी गई है और इसका जो उपर की side में आपको matte black color मिल जाता है अब इसके meter console की बात करें तो यहाँ पर आपको fully digital type का meter console देखने को मिलता है उपर की side में LED की light दे दी गई है और यहाँ पर आपको ABS की indication light, engine की temperature indication और warning indication मिलती है और इसके दूसरी side में आपको man headlight indication, gear की neutral indication और turn signal indication, engine malfunction indication light देखने को मिलती है। और इसकी display में आपको nearly trip meter मिल जाता है और यहाँ पर आपको kilometer की reading और यहाँ पर clock दी गई है और आपको gear position indication je attorney MR. program Alm आपको किलोमीटर पर आवर स्पीड और यहां पर आपको फ्यूल की रीडिंग मिल देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको ट्रिप मीटर को एड़ेस्ट करने के लिए बटन मिलती है और यहां पर आपको बैटरी के बोल्ट भी यहां से आप देख सकते हैं और यहां पर आपको जो इंजिन किल का स्विच मिल जाता है रेड कलर के साथ और इसके नीचे की सैड में आपको सेलब का स्विच मिलता है नीचे की सैड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है ग्रेवेंडल मिल जाते हैं जो की split में दिये गए हैं और यहां से आप इसके cuts को देख सकते हैं तो अब बात करें इसके rear wheel की तो यहां पर आपको 155 60 section के tire size मिलते हैं इसमें आपको MRF company के radial tire मिल जाते हैं और 17 inches के black color के diamond cut type के जो yellow wheel देखने को मिल जाते हैं और इसके rear में भी आपको जो है ABS की disc brake देखने को मिल जाती है जैसा कि यहां से आप देख सकते हैं और इसका जो पीछे बाला जो tire है वो भी काफी चोड़ा दिया गया है अब दोस्तों हम बात करें इसके suspension की तो इसके rear में आपको मिलता है swing arm टाईप का suspension और इसके suspension को गंदा होने से बचाने के लिए यहां पर आपको एक छोटा सा mud guard भी देखने को मिल जाता है और यहां पर आपको इसके tire के उपर आपको एक tire हगर भी देखने को मिल जाता है जो इस bag को पीछे की side से गंदा की का लोगो मिल जाता है नीचे रिफ्लेक्टर और साइड में आपको जो इंडिकेटर मिल जाते हैं बल्ब टाइप के और इसकी जो टेलाइट है वो आपको मिलती है LED में और इसकी जो डेजान है वो काफी ज्यादा यूनिक रखी गई है जैसा कि यहां से आप इसके पीछे रॉपकानिष सब्सक्राइब को करते हैं पाले लुक देख सकते हैं दोस्तों इसके दूसरी सैड में तो यहां पर देखQué तो इसकेSeeट का नीचे की साइड में आपको एक सीट का लॉकर मिल जाता है और नीचे की साइड में आतको एक कंपनी अपर ब्लैक कलर का साडीगार क्लियन्स मिल जाती है अब बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया है 249 CC का ओइल कूल सिंगल सेलेंडर BS6 फ्यूल इंजेक्टेड इंजन इसकी मैक्सिमम पावर है 26.5 PS की 9300 RPM पर इसका मैक्सिमम टॉर्क है 22.2 Nm का 7300 RPM पर इसमें दिया है 6-speed gearbox इसका करव एट 161 KG बात करते हैं इसके इंजन की दूसरी सैड में तो यहांसे भी आप इसके इंजन को देख सकते हो यहां पर आपको 1200 Ml इसके इंजन में ओल आता है इंजन ओil और यहां पर आपको इंजन ओल का कावल को देख सकते हो जो की काफी ज़्यादा यूनिक और स्टाइलिस दिया गया है इसके उपर की सैट में देखोगे तो यहां पर आपको एक सिंगल हॉर नजर आयाता है जैसा कि यहां से आप देख सकते हैं और इसका जो एक्जॉस्ट है वो नीचे की सैट से दिया हुआ ह जो कि आपको इसके बॉडी कवर में पूरा का पूरा फिट कर दिया है जो बार की सैट से नहीं देखेगा और यहां पर आपको ब्रेकिंग का सेट अप देखने को मिल जाता है यहां पर आपको पिलियन के लिए एड़ेस्टिवल पूर्ट्रेस्ट और यहां से आप इसके की design को देख सकते हो यहां पर आपको metal की chrome की plate और पीछे की side में जो plate लगी है वो आपको fiber की मिलती है जो की chrome finish के साथ दी गई है अब दोस्तो हम इस bike को start कर लेते हैं तो हम मैं आपको इसके exhaust का और इसके engine के sound को सुना देता हूँ अब यहां से आप इसके engine के sound को note कर सकते हो जैसा कि इसका engine है वो 250cc का है और काफी refine engine है अब यहां से आप इसके exhaust के sound को भी note कर सकते हो दोस्तो अब आपको इसके engine का और इसके exhaust का sound कैसा लगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं तो अब मैं बात करें इसके माइलेज की तो इस बाइक में आपको 30-35 KMPL का असानी से माइलेज मिल जाएगा अब हम बात करें इसके प्राइस की तो सुझकी जिकसर SF250 का ऑन रोड प्राइस है 2,16,92 रुपे अगर आप सुझकी जिकसर SF250 को मोटो जीपी एडिसन में लेते हूँ तो उसकी कीमत है 2,16,903 रुपे ये अन रोड कीमत मैंने आपको बताई है बेबान सुझकी बेल गचिया रोड कॉलकता सोरूम की सोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी अधरे स्टेड वाले बिल्कुल भी टेंसन ना लें आप अपनी सीडी का नाम कमेंट कर देना मैं आपको आपकी सीडी का ओन रोड प्राइस रिप्लाई करके वदा दूँगा अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को जासे आदा लाइक करें कमेंट करें सेयर करें अगर आप चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथी साथ प्रेस कर देना बेल आइकन को